साथियों यार, तो आज हमारे सामने खड़ी है रॉयल इनफील्ड की तरफ से आने वाली the most powerful bike Continental G T six fifty. इसके बारे में हम आपको बताएंगे। सबसे पहले तो इसका यार साइड प्रोफाइल आप देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन इसका साइड प्रोफाइल आपको देखने के लिए मिलेगा। यार साथियों, यहाँ पर अगर हम इसके ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर लें तो एक सौ सत्तर एम एम गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस होने वाला है, दो सौ ग्यारह के जी गाड़ी का मैच कर्व वेट होने वाला है। और अगर हम इसके फ्रंट के प्रोफाइल की बात कर लें तो यहाँ पर देख सकते हैं यार साथियों, यार यहाँ पर आपको प्रीमियम सी लाइट देखने के लिए मिल जाएंगी, जहाँ पर आपको डी आर एल देखने के लिए मिल जाएगा। अंदर में यहाँ पर आपको प्रोजेक्टर एल ई डी हेडलाइट्स देखने के लिए मिल जाएंगी। यहाँ पर आप, आपको L E D turn on indicator देखने के लिए मिल जाएंगे। इकतालीस एम एम के यहाँ पर आपको फ्रंट फॉक्स सस्पेंशन देखने के लिए मिल जाएंगे। कवर अप इन्हें किया है और जो इनकी क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। बिल्ड की क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया होने वाली है। यहाँ पर आपको दो रिफ्लेक्टर देखने के लिए मिल जाएंगे, एक रिफ्लेक्टर इस तरफ और एक रिफ्लेक्टर इसके दूसरी साइड होने वाला है। और यहाँ पर ये जो टायर है ये एक ट्यूबलेस टायर है और साथ में यहाँ पर जो इसका नया मॉडल है उसमें आपको मिल जाएगा एलॉय व्हील। और टायर का हम साइज़ आपको दिखाने की कोशिश करते हैं, सौ अस्सी और अठारह इंची का इसमें आपको टायर देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर जो आप डिस्क की प्लेट देख रहे हैं ये एक तीन सौ बीस एम एम की डिस्क की प्लेट आने वाली है फ्रंट में। और यहाँ पर ये प्लेट में यहाँ पर आपको सिंगल और डबल आगे पीछे दोनों में ए बी एस देखने के लिए मिल जाएगा। बाइबर के ब्रेक यहाँ पर लगे हैं साथियों यार। और यहाँ पर एलॉय व्हील वाला मॉडल इसके ऊपर वाले में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पर फ्यूल टैंक आप देख सकते हैं, ये क्रोम डिज़ाइन वाला है। और यहाँ पर अगर हम इसकी बात कर लें फ्यूल टैंक की तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों यार
साढ़े बारह लीटर का इसमें आपको फ्यूल टैंक देखने के लिए मिल जाएगा।
जो ई ट्वेंटी को सपोर्ट करता है। ब्लैक कलर की यहाँ पर लाइन डिज़ाइन है। और यहाँ पर मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं रॉयल इनफील्ड की बेचिंग है। बड़ा सा रेडिएटर यहाँ पर आपको दिया है, ऑयल कूल्ड के साथ आता है। और ये जो इंजन आप देख रहे हैं
छह सौ पचास सीसी का इसमें आपको पावरफुल इंजन देखने के लिए मिल जाएगा, जो आपको सैंतालीस बी एच पी की पावर देगा। बावन एन एम का ये आपको टॉर्क देने वाला है। साथ ही यार सिक्स ट्रांसमिशन के साथ आता है, ड्यूअल सिलेंडर होने वाला है ये इंजन यार। तो इंजन काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है यार साथियों।
यहाँ पर देख सकते हैं जी टी कॉन्टिनेंटल की बैचिंग है साइड फेंडर में। सिंगल सीट आती है यहाँ पर, जो हम आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। और सीट की हाइट की बात कर लें हम तो यहाँ पर आपको आठ सौ एम एम की सीट हाइट होने वाली है। तो अगर आपकी हाइट फाइव पॉइंट टू भी है तब भी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकती है। और साथ में यहाँ पर सिंगल सीट है, सीट की जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी ज़्यादा आरामदायक होने वाली है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सीट आरामदायक होने वाली है। और साथ में इसके हम रियर के प्रोफाइल की बात कर लें तो यहाँ पर आपको रियर में L E D tail light, L E D turn on indicator, hazard light, dual यहाँ पर साइलेंसर देखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ पर दो सौ सत्तर एम एम की रियर की यहाँ पर डिस्क की प्लेट देखने के लिए मिल जाएगी। रियर के टायर की बात कर लें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सौ तीस सत्तर और अठारह इंची का इसमें आपको टायर देखने के लिए मिल जाएगा। सेवन वे एडजस्टेबल यहाँ पर सस्पेंशन है, जो ड्यूल आने वाले हैं सस्पेंशन।
और साथ में यार इसके हम यहाँ से देख सकते हैं साइड का प्रोफाइल। और हम अगर इसके क्लस्टर की बात कर लें तो पहले तो यहाँ पर देख सकते हैं यार आपको एक स्प्लिट हैंडल बार के साथ मिलती है। और की देख सकते हैं कुछ इस तरीके से होने वाली है इसकी यहाँ पर। और इसके हम यहाँ पर हैज़र्ड लाइट ऑन रहेगी, जैसे कि हिमालयन में फीचर था। यहाँ पर निकालने के बाद भी चाबी हैज़र्ड लाइट इसकी ऑन है। यहाँ पर हम आपको दिखा देते हैं कुछ इस तरीके से। और उसके बाद यहाँ पर अगर हम इसके क्लस्टर में बात कर लें क्या क्या मिल जाएगा, तो यहाँ पर हम आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर आर पी एम का मीटर है, इंजन चेक है, बैटरी का साइन है, ए बी एस का साइन है, वाटर टेम्परेचर बता रहा है। और यहाँ पर ऑडियो है, दो ट्रिप मीटर देखने के लिए मिल जाएंगे। और यहाँ से इसका इंजन का किल स्विच है, यहाँ पर हैज़र्ड लाइट है और यहाँ से आपकी इंडिकेटर वगैरह चालू हो जाएगा, अपर डिपर हो जाएगा। ये देख सकते हैं कंट्रोलिंग काफ़ी बढ़िया होने वाली है गाड़ी की ये वाली चीज़ें। और साउंड यहाँ पर आप देख सकते हैं साउंड बढ़िया है। और साथ में यहाँ पर आपको असिस्टेंट स्लीपर क्लच यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। तो सिटी में राइड की जो कंट्रोलिंग है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होने वाली है इस गाड़ी की। अब हम आपको साउंड इसका स्टार्ट करके एक बार गाड़ी का सुनवा देते हैं। तो यहाँ पर तो इस गाड़ी का जो साउंड का बेस है वो एकदम ही आपने सुना किस तरीके से बेस काफ़ी ज़्यादा हैवी है साउंड इसका यार साथियों यहाँ पर। और ये इसका क्रोम एडिशन आप जो देख रहे हैं यहाँ पर। तो आपको कैसी लगी यार गाड़ी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना मित्रों यार।
और इसकी हम कीमत की बात कर लें यार साथियों, तो ये गाड़ी आपको तीन लाख बासठ हज़ार की ऑन रोड पड़ जाएगी और अपनी अपनी सिटी के हिसाब से ऊपर नीचे होने वाली है। और साथ में माइलेज देगी आपको पच्चीस के एम पी एल का, जो हाईवे का माइलेज हम बता रहे हैं, ऊपर नीचे हो सकता है, चलाने टू चलाने पर वरी करता है साथियों। तो आपको कैसी लग रही है गाड़ी यार, ये क्रोम एडिशन आप इसका देख रहे थे, तो आपको अच्छी लगी तो कमेंट में ज़रूर बताना यार मित्रों। और आपको कौन सी गाड़ी पसंद है ये भी ज़रूर बताना। आज के लिए इतना ही, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।